हेलो किसान साथियों, आप सबका फिर से स्वागत है आपके अपने ही चैनल the agriculture field में। किसान साथियों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो हमारे खेत में खरपतवार लग जाते हैं उसे नष्ट कैसे की जाए। किसान साथियों, किसी भी प्रजाति का जंगल हो, किसी भी प्रजाति का खरपतवार हो, उसे हम नष्ट करने वाले हैं इस वीडियो में, चाहे वो मोथी मोथा हो, दूबी हो या किसी भी प्रजाति का जंगल हो वाले हैं। तो वीडियो पे बने रहे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दे ताकि इसी तरह की न्यू वीडियो कृषि से जुड़ी संबंधित वीडियो सबसे पहले आप तक जल्द से जल्द जा सके। किसान साथियों, ऐसे तो बहुत सारी दवाइयाँ हैं मार्केट में, जैसे हो गया roundup, xlmera, Glycel, popular, बहुत सारी वैरायटी दवा की है। और हम इस वीडियो में जो इस वीडियो में जो हम इस्तेमाल करने वाले हैं फ्लाइट का इकहत्तर का हम छिड़काव इस वीडियो में हम करने वाले हैं। किसान साथियों, इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस है एक सौ सत्तर रुपया और पक्के पैकेट में जो मटेरियल है वो सौ ग्राम है। और इसके अंदर खतरा का संकेत दिया गया है, अगर आप इस दवा का छिड़काव करते हैं मास्क आवश्यक लगा लें। अब इसे हम क्या करेंगे किसान साथियों, अपने टैंक में, ये हमारा पंद्रह लीटर का टैंक है, इस टैंक में पंद्रह लीटर पानी भर करके इसे पूरा मिला देना है। पूरा पैकेट सौ ग्राम का पैकेट है, पंद्रह लीटर पानी में घोल करके इसे मिलाना है। आप देखते रहिए हम कैसे कैसे मिलाते हैं किसान साथियों। सबसे पहले आपको क्या करना है, तो किसान साथियों इस पूरे पैकेट को आपको डाल देना है। फिर उसके बाद क्या करना है, दो शैम्पू रख देना है इसके अंदर। फिर उसके बाद किसान साथियों डेढ़ सौ ग्राम के डेढ़ सौ ग्राम के आसपास आपको नमक रखनी है इसके अंदर। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देनी है। तो इसे पूरी अच्छी तरीके से मिला लेना है आपको। किसान साथियों, आज इसका छिड़काव करने के बाद इसका जो रिजल्ट हमको आने वाला है, दो तीन से चार दिन के अंदर हमको इसका रिजल्ट आएगा। जब भी इस दवा का छिड़काव करें, धूप में इसका छिड़काव कर दीजिएगा। उसके बाद आपको मात्र चार तीन से चार दिन के अंदर इसका रिजल्ट आपको बेहतरीन आएगा। और चलिए हम अपने खेत में जाते हैं और इस दवा का छिड़काव करते हैं। सकते हैं ये हमारे खेत में कितनी बड़ी बड़ी जंगल है, कितने बड़ा बड़ा खरपतवार है। इसको हम इस वीडियो में नष्ट करने वाले हैं। इस वीडियो में हम इस दवा का छिड़काव करने करने वाले हैं, इसलिए ताकि इस सब जंगलों का खरपतवार का खात्मा हो सके। दोस्तों, आप देख सकते हैं कितनी बड़ी बड़ी जंगल है और पूरे खेत में खरपतवार भरी हुई है, जंगल भरी हुई है। और इस वीडियो में हम इसको ख़त्म करने वाले हैं। किसान साथियों, अगर आप खरपतवार मारने की दवा छिड़क करके आते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने ड्राम को धोना है। एक तीन से चार बार आपके अपने ड्राम को धो लेना है दूसरे पानी से, तीन से चार बार आपको पानी से धोना है। उसके बाद पानी को बॉयल करके गर्म करके उससे भी धो लेना है, ताकि इसका जो ऑक्स रहता है, इसका जो पावर रहता है बहुत हार्ड रहता है इस दवा का। इसमें इसके वजह से कहीं ना आपका दूसरा फसल में अगर दवा का छिड़काव करने जाए उसमें आपको हानि पहुंच जाए। इसके लिए आपको क्या करना है, उसका दवा का छिड़काव कर, जैसे खरपतवार मारने के दवा का छिड़काव करके आए, सबसे पहले आपको इसको वॉश कर लेना है, धो लेना है। धोने के बाद ही किसी और फसल में आपको दवा का छिड़काव करना है, किसी और फसल में दवा का छिड़काव करना है, वरना नहीं तो हानि पहुंच सकती है। ड्राम को धो लें, उसके बाद ही किसी अन्य फसल में आप स्प्रे करें।
सो किसान साथियों, आप देख सकते हैं पाँच से छः दिन बीतने के बाद खरपतवार जो है पूरी तरीके से नष्ट हो चुका है। और इसके बाद अगर कोई भी आप फसल लगाते हैं तो खरपतवार की वजह से ज़्यादा परेशानी आपको नहीं होगी, फसल आपकी अच्छी होगी। अभी आप देख सकते हैं किसान साथियों, इस खेत के अंदर गाय की जो गोबर होती होती है उसको पूरी अच्छी तरीके से पूरा मिला दिया गया है। उसके बाद इसे अच्छी तरीके से जुताई करके इसमें अन्य फसल, कोई भी फसल लगाया जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें।